हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ सिर्फ और सिर्फ कच्चे आलू से बनने वाले स्नैक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाने में आपको ना ज़्यादा मेहनत करनी होगी और ना ही कोई सॉस का इस्तेमाल करेंगे। बस 15 से 20 मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं और टेस्ट इतना स्वादिष्ट होता है ना कि जब आप एक बार इसे बना लेंगे तो बार बार इसे बनाएँगे। तो आज मैं बना रही हूँ Potato 65, जो कि मंचूरियन नहीं है क्योंकि इसमें हम कोई भी सॉस इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। तो पहले मैंने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसे मैंने छील कर पानी में डाला है ताकि आलू काले नहीं पड़े। अब हमें आलूओं को ग्रेट करना है। तो ग्रेट करने के लिए मैंने यहाँ ग्रेटर ले लिया है और आलूओं को एकदम बारीक नहीं करना है। जो बड़ा वाला साइड होता है ना, जिससे मोटे मोटे लच्छे निकलते हैं, उसी साइड से ग्रेट कर लेना है। तो आलूओं के बहुत ही बेहतरीन लच्छे बनेंगे। और आलूओं को ग्रेट करके पानी में ही रखिएगा, जिससे कि फिर से काले नहीं पड़े और इसमें जो भी स्टार्च होता है वो भी निकल जाए। अब क्या करें कि एक कोई भी सूती कपड़ा लें और ये ग्रेट किए हुए आलू को इसमें ऐड कर लें और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे निचोड़ कर निकाल लेना है। पानी को अच्छे से दबाते हुए निकालेंगे ताकि जब हम इसमें कॉर्नफ्लोर या बाकी की सारी चीज़ें ऐड करेंगे तो ज़्यादा हमें ऐड नहीं करना पड़ेगा। तो अब यहाँ मैंने सारा पानी अच्छे से निकाल लिया है और अब इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। और आप यहाँ देख सकते हैं कि ये अभी बिल्कुल सूखा सूखा लग रहा है और इनके लच्छे बहुत ही बढ़िया नज़र आ रहे हैं। तो अब मैं इसमें कुछ बेसिक सी चीज़ें ऐड करूँगी क्योंकि इस रेसिपी में ना मेन इंग्रेडिएंट आलू ही होता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। उसके बाद एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी, इससे ना ब्राइट सा रेड कलर आएगा। उसके बाद आधा चम्मच ही रेड चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी। आप चाहें तो इसकी जगह पर हरी मिर्च को बारीक बारीक काट करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं 20 से 25 करी पत्ता को इस तरह से हाथों से क्रश करके ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो बारीक बारीक काट करके भी डाल सकते हैं, पर जैसे भी डालें डालिएगा ज़रूर, क्योंकि इससे इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब इसमें मैं बाइंडिंग के लिए दो चम्मच मैदा ऐड कर रही हूँ, पर आपको मैदा नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह पर गेहूं का आटा भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो कॉर्नफ्लोर की जगह चावल का आटा इस्तेमाल कीजिएगा। चावल के आटे से बहुत ही अच्छा इसमें क्रिस्पीनेस आता है। सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। अब आप चाहें तो इसमें कुटी हुई एक चम्मच अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। मैं वीडियो शूट करते समय भूल गई थी, पर बिना अदरक लहसुन के भी ये बहुत ही टेस्टी लग रहे थे। अब एक बार इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसके पकौड़े जैसे बन रहे हैं। पर इससे ज़्यादा अगर आपको गीला लगे ना तो एक चम्मच मैदा और ऐड कर सकते हैं, पर ज़्यादा मत ऐड कीजिएगा और तुरंत से कीजिएगा, जिससे ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लोर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे और जब तेल अच्छा गर्म हो जाएगा तब इसमें ये एक एक करके डालते जाएंगे और पकौड़े की तरह फ्राई करेंगे। तो छोटे बड़े जैसे भी आपको पसंद हो आप साइज में बना सकते हैं और शेप भी आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं।
मैंने यहाँ ना तो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े बॉल्स रखे हैं और ना ज़्यादा छोटे छोटे। अब इसे फ्राई करते समय ध्यान रखें कि फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। बहुत ज़्यादा हाई मत कीजिएगा, नहीं तो क्या होगा ना कि ऊपर से ब्राउन हो जाएँगे पर अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और बहुत लो फ्लेम में भी फ्राई करेंगे ना तो तेल ऑब्जॉर्व कर लेंगे। तो ध्यान से मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें अच्छा सा लाल होने तक फ्राई करना है। और आप यहाँ देख सकते हैं इसका कलर कितना ज़्यादा बढ़िया आया है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरे बनकर तैयार हुए हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं सॉस या चटनी के साथ पकौड़े की तरह। पर आज मैं इसमें तड़का लगाने वाली हूँ तो उसके लिए हम एक बॉल में आधा कप हल्की खट्टी दही लेंगे। उसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच ही काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब सभी चीज़ों को बढ़िया से दही के साथ मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रखेंगे। अब फिर से कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म करके इसमें एक चम्मच बारीक कुटी हुई लहसुन ऐड करेंगे। अब लहसुन जब हल्का सा भुन जाएगा तब इसमें चार से पाँच हरी मिर्च को स्लिट करके डालेंगे। उसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ, साथ ही पंद्रह से बीस करी पत्ता डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर हाई ही रखिएगा जिससे कि प्याज में क्रंच बना रहे। अब सारी चीज़ें जब अच्छे से भुन जाएँगी तब ये दही वाला जो मसाला हमने तैयार किया था ना, वो सारा ही डाल देंगे। फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और जल्दी से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि दही फटे नहीं। दही से बहुत ही चटपटा फ्लेवर आता है और इसमें टैंगी सा टेस्ट लगता है खाने में। अब लो फ्लेम पर यहाँ मसाले को दो मिनट अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद जब मसाला इस तरह का हो जाएगा तब इसमें ये आलू वाले पकौड़े ऐड कर देंगे। अब इसे हाई फ्लेम पर एक बार अच्छे से टॉस करते हुए मिक्स कर लेंगे। अब आप चाहें तो इसे बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं क्योंकि सावन चल रहा है और बहुत सारे घरों में बिना लहसुन प्याज के ही खाना बनता है। तो आप इसे किसी भी तरह से बनाएँगे तो स्वादिष्ट ही बनेगा। तो आलू तो सबके घरों में होता ही है, तो एक बार इस चटपटी, खट्टी और तीखी एकदम स्पाइसी Potato 65 को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में एक और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।